सब्सक्राइब कीजिए टेक माइंड वर्ड चैनल को और क्लिक कीजिए इस बेल बटन पर लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मुवी क्विक वॉलेट बैलेंस को किसी भी बैंक एकाउंट में कैसे ट्रांसफर करते हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सेय जरूर करें तो चलिए सुरू करते हैं नमस्कार दोस्तो मैं हूँ उमेश सैनी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक माइन वर्ल्ड मुवी क्विक एप के उपर हमने इससे पहले कई वीडियो बनाए हैं उन सभी वीडियो का प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्सिन में मिल जाएगा आप उस लिंक पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं मुवी क्विक एप को ओपन करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस मिलेगा यहाँ पर आपको send money from wallet to bank का option मिलेगा या तो आप इस पर क्लिक करेंगे या फिर नीचे आएंगे तो credit card zone में आपको wallet to bank transfer का option दिखाई देगा इस पर क्लिक करेंगे यहाँ beneficiary का नाम डालेंगे जिसके account में आप पैसे transfer कर रहे हैं उसका नाम डालेंगे यहाँ account number डालेंगे यहाँ IFC code डालेंगे wallet से bank account में पैसे transfer करने पर हमें 2% का charge देना होगा यहाँ सभी detail डालकर continue पर क्लिक करेंगे यहाँ पर amount डालेंगे आप जितने रुपे transfer करना चाहते हैं जैसे कि हम 50 रुपे transfer करना चाहते हैं तो यहाँ 50 रुपे डाल देंगे ध्यान रहे आप कम से कम 50 रुपे ही transfer कर सकते हैं आप जितने रुपे यहाँ डालेंगे उस पर इतने रुपय की processing fees लगेगी वो यहां पर दिखाएगा यहां रुपय डालने के बाद continue करेंगे इसके बाद आप से confirm किया जाएगा यहां सब कुछ सही है तो make payment पर click कर देंगे इसके बाद आपके mobile पर एक OTP code आएगा उस OTP को यहां डालेंगे यदि किसी कारण से OTP नहीं आ देख सकते हैं money sent successfully नीचे transfer detail आ गई है यहां आपको transfer ID मिल जाएगी और यहां transfer date और time दिया है और आपकी email ID पर इस तरह का mail भी आ जाएगा अगर आप बाद में कभी भी transfer detail देखना चाहेंगे तो आप नीचे history के option पर click करेंगे तो यहां सभी transactions हो जाएंगी हमने अभी जो transfer किया है वो यह रहा इसके उपर click करेंगे तो full details हो जाएगी आप यहां click करके invoice download कर सकते हैं चलिए मैं आपको account open करके दिखा देता हूं यह हमारे account में 50 रुपे अभी credit हुए है moviequick से दोस्तो अब आप moviequick wallet valence को bank account में transfer करना सीख गए हैं इस वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो like करिए share करिए और अभी तक हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजे और साथ में bell icon पर जुरूर click करिएगा जि